Question नंबर वन आराम से समझेंगे। द बिलीफ दैट, यानी ये विश्वास, दैट चिल्ड्रंस बिहेवियर यानी बच्चों का व्यवहार, can be modified by reinforcers. Reinforcers क्या होते हैं? पुनर्बलक। हम कहते हैं शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चा है, है ना, बहुत अच्छा किया तुमने। ये क्या है? रीइंफोर्स करना है एक तरह से। और अगर हम बात करते हैं पनिशर्स की, पनिशर्स क्या होते हैं? दंड देना, है ना, चुप हो जाओ, डांट लगा दिया आपने, पनिशमेंट दे दी, क्लास से बाहर निकाल दिया, खड़े कर दिया आप तो। हालांकि ये वाली डांट आपकी लीगल भी नहीं है या कहेंगे सही भी नहीं है, कॉर्पोरल पनिशमेंट। तो पनिशर्स और रीइंफोर्सर्स जो हैं वो व्यवहार को बच्चे के मॉडिफाई करते हैं। Is based on the idea that development is primarily influenced by. देख रहे हो कैसे घुमा के Question फेंका है सामने। Question इजी है बट लैंग्वेज जो है वो थोड़ी सी इन्होंने घुमा दी, जबकि टॉपिक वही, कॉन्सेप्ट वही, कुछ ऐसा नहीं है कि दिक्कत हो समझने में या कुछ भी इस तरह का, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक, समझते हैं। अगर हम बात करें तो ये कह रहे हैं, यह अवधारणा कि बच्चों के आचरण को, जो बच्चों का व्यवहार है उसको प्रबलीकरण और दंड द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है, इस विचार पर आधारित है कि प्राथमिक रूप से विकास किससे प्रभावित होगा। भैया जो विकास है किससे प्रभावित होगा? पहले आपको सिंपल सोचना है, ये रीइंफोर्सर और पनिशर क्या है? क्या ये हमारे हेरिडिटी से आ रहे हैं? नहीं, एनवायरमेंट का हिस्सा है, है ना। जब आप किसी को दंड दे रहे हैं, भाई ये सब मत कर, छोड़ दे, बैठ जा एकदम साथ में, उसमें लॉगिन नहीं है, ठीक। तो अगर हम बात करें कि रीइंफोर्सर कहाँ है? एनवायरमेंट में है। किसी ने कहा शाबाश बेटा, कोई गिफ्ट दे दिया, रिवॉर्ड दे दिया मान लीजिए। पनिशर्स क्या है? दंड भी एनवायरमेंट से ही जुड़ा हुआ है। बच्चा हेरिडिटी से थोड़ा ना लेके आता है कि दंड दे रहा है खुद को ही, है ना। तो एनवायरमेंट का फैक्टर है। तो जो लोग ये मानते हैं कि रीइंफोर्सर और पनिशमेंट या पनिशर्स जो हैं वो मॉडिफाई करते हैं व्यवहार को, उनका मानना ये होगा कि जो डेवलपमेंट है वो प्रीमरीली इन्फ्लुएंस्ड है किससे? वातावरण से, सिर्फ वातावरण से, क्योंकि इसमें हेरिडिटी की बात कहीं नहीं हुई। ये रीइंफोर्सर और पनिशर्स दोनों एनवायरमेंट का हिस्सा हैं। सिंपल बात है, बस समझने का फर्क है दोनों का। यहाँ अगर हम बात करें यहाँ पे तो हम अपनी मर्जी से ये नहीं कहेंगे कि हेरिडिटी एंड एनवायरमेंट, यानी कि आनुवंशिकता और वातावरण दोनों का विकास जो है परिणाम होता है, ये हमें पता है। लेकिन Question ने जो पूछा है उसके हिसाब से चलेंगे ना हम। Question अगर दिन को रात कहेगा तो हम रात पे जाएंगे ना। तो अगर देखा जाए यहाँ पे रीइंफोर्सर और पनिशर जो कि बच्चे के व्यवहार को मॉडिफाई करते हैं, अगर आप उसको दंड देंगे तो वो चीज रिपीट करने की जो आशंका है या प्रोबेबिलिटी है वो संभावना कम हो जाएगी, वो सेम चीज रिपीट करेगा जिसपे आप उसकी तारीफ कर रहे हैं। तो ये एनवायरमेंट का हिस्सा है, सिंपल सी बात। इसका मतलब आप ये मान रहे हैं कि डेवलपमेंट एनवायरमेंट से ज्यादा प्रभावित है। ठीक, आगे बढ़ेंगे Question नंबर टू पर। Question नंबर टू क्या कहता है भाई? A child can throw the ball, यानी एक बच्चा जो है वो बॉल को फेंक सकता है बिफोर होल्डिंग अ पेंसिल, यानी अगर उसके हाथ में बॉल आ जाए तो वो बॉल को फेंक देगा, या कोई सामान है उसको फेंक देगा, या थ्रो कर पाएगा, यूज कर पाएगा, पकड़ पाएगा अगर बॉटल भी उसके सामने है। अभी इस तरह का Question कुछ दिन पहले भी किया था ना, लेकिन पेंसिल पकड़ना वो बाद में सीखता है, है ना।
चीजों को पकड़ना वो सीख जाता है, जो बड़ी चीजें हैं उनको पकड़ लेगा, होल्ड कर लेगा, फेंक लेगा, लेकिन जो फाइन मोटर स्किल्स हैं जैसे पेंसिल को पकड़ना है, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, पेंटिंग, ड्राइंग, ये सब क्या है, राइटिंग, ये फाइन मोटर स्किल्स हैं, ये बाद में सीखेगा, लिखना बाद में सीखेगा, बॉल को पकड़ना पहले सीख लेगा। यानी पहले ग्रॉस मोटर स्किल्स आती हैं, स्थूल गतिक कौशल जिनमें बड़ी मांसपेशियों का प्रयोग होता है, और बाद में फाइन मोटर स्किल्स यानी सूक्ष्म गतिक कौशल आते हैं जिनमें आप अपनी छोटी मसल्स का प्रयोग करते हैं। वो छोटी मसल्स कौन सी हैं? आपकी आंखें और आपकी उंगलियों की जो मसल्स हैं उनका कोऑर्डिनेशन, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर है। देखो ये जितने भी लोग परेशान हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेके कि हम अपीयरिंग में और ऑप्शन नहीं आ रहा फॉर्म भरते समय, मैं कल आपके ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर दूंगी, है ना, थोड़ा सा समय दीजिए। देखिए अगर हम बात करें तो ग्रॉस टू फाइन की जब हम बात कर रहे हैं तो ये सिंपल सा मतलब क्या हुआ यहाँ पे, सेफेलोकॉडल का मतलब होता है सर से पैर जाना, हेड टू टो जाना, हेड टू टो जाना, सर से पैर। पहले बच्चा अपना सर संभालना सीखेगा, फिर गर्दन, फिर नीचे, फिर खड़ा होना सीखेगा। ये अलग कहानी है, ये डायरेक्शन डिफरेंट है। लेकिन प्रॉक्सिमो डिस्टल इसका सिंपल आंसर होगा जब भी आपको ग्रॉस टू फाइन या general to specific, general to specific या जनरल एक्टिविटी है अपने पूरे हाथों को हिलाना, स्पेसिफिक क्या है, सिर्फ उंगलियों का प्रयोग करके किसी चीज को उठाना। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि बच्चा पहले किसी चीज को पूरे दोनों हाथों से पकड़ने की कोशिश करेगा, फिर बाद में सिर्फ दो फिंगर्स का यूज करके पेन को होल्ड कर लेगा, तो फाइन मोटर स्किल्स पे बाद में जाएगा। जब ऐसी स्थिति बने तो प्रॉक्सिमो डिस्टल यानी अधोगामी, जिसको नियर टू फार या centre to periphery, near to far केंद्र से सीमाओं की ओर जाने वाले विकास की दिशा कही जाती है। यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न होता है कि दुनिया के सारे बच्चे पहले बचपन में होते हैं, फिर बड़े किशोरावस्था में आते हैं, फिर एडल्टहुड में आते हैं, यानी पैटर्न सेम है सबका। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन ये होता है कि आपके जब आप साइकिल चला रहे हैं मान लीजिए, तो आपकी आंखें, आपके हाथ, आपके पैर सब एक साथ काम कर रहे हैं, ठीक, तो इंटीग्रेशन इज डिफरेंट। इंटररिलेशन क्या होता है कि विकास के सभी पक्ष जुड़े हुए होते हैं, लेकिन जब वो जुड़ के एक साथ काम करते हैं तो वो इंटीग्रेशन कहलाता है। खैर इसका आंसर क्या हुआ, प्रॉक्सिमोडिस्टल। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है motor and cognitive development happens, यानी गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास। गत्यात्मक मतलब जिसमें गति हो, दौड़ना, भागना, उछलना, कूदना, ये सब का जो विकास है, यानी आपकी शारीरिक क्षमताओं से क्षमताओं से रिलेटेड जो विकास है, और संज्ञानात्मक हमारी बुद्धि, सोचना, समझना, तर्क करना, इन सब की जो विकास की क्षमता है या विकास है वो कब तक होता है? सिर्फ चाइल्डहुड तक, सिर्फ एडोलेसेंस तक, सिर्फ एडल्टहुड तक, या through out the life span. तो हम कहते हैं विकास एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है। भाई मान लीजिए एडोलेसेंस के आते आते, एडल्टहुड तक आते आते, पियाजे भी कह रहे हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट आपका पंद्रह साल तक ऑलमोस्ट जो है बहुत सारी चीजें जितनी भी क्षमताएं हैं वो आ जाएंगी, अचीव हो जाएंगी, मतलब। लेकिन ऐसा है कि वो रुक जाएगा उसके बाद विकास। आपकी सोचने की क्षमता, आपकी तर्क करने की क्षमता, भाई न्यूरोप्लास्टिसिटी है ना ब्रेन में, मतलब चेंज होते रहने की क्षमता है, नया सीखते रहने की क्षमता है। तो ऐसा नहीं है कि मोटर स्किल्स भी अगर आप ट्रेनिंग कर रहे हैं, अब एक जो प्लेयर है वो तो पैंतीस साल में भी खेलेंगे, है ना, चौंतीस साल में भी विराट कोहली खेल रहे हैं या अदर प्लेयर्स हैं, तो उस केस में क्या है, मोटर स्किल्स तो बेहतर हो रही हैं, ठीक। तो हम ये कह सकते हैं थ्रू आउट द लाइफ स्पैन चलेगा।
यानी संपूर्ण जीवन काल के दौरान चलेगा, विकास रुकता नहीं है, it continues throughout the life span, यानी लाइफ लॉन्ग प्रक्रिया है, रुकता नहीं है। ये नहीं कह सकते कि बस अब नहीं होगा एडोलेसेंस के बाद, भाई मैक्सिमम क्षमता अचीव हो गई लेकिन उसके बाद होना रुक जाएगा, ये किसने कहा है? उसको बेहतर करते रह सकते हैं हम। तो D option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे, Question नंबर थ्री पे जाएँगे हम, नहीं थ्री हो चुका है हमारा, फोर पे जाएँगे। Question नंबर फोर देखिएगा एक बार। Which of the following is a primary agency of socialization? समाजीकरण की मुख्य एजेंसी या फिर संस्था कौन सी है? मुख्य मतलब प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी सिंपल आपको पता है, प्राइमरी शुरुआत कहां से होगी? घर से होगी। तो प्राइमरी फैमिली होती है और सेकेंडरी में पूरी दुनिया आ जाएगी, चाहे वो स्कूल हो, कई बार नेबरहुड भी आ जाएगा, मास मीडिया एंड ऑल सब आ जाएंगे। सोशलाइजेशन क्या है कि हम समाज में रहने का तरीका कैसे सीखते हैं, हम कैसे खाएंगे, कैसे पिएंगे, कोई आएगा तो नमस्ते करेंगे, कहीं पे जाएंगे तो कैसे कपड़े पहन के जाएंगे, बेसिकली सारी चीजें सोशलाइजेशन में आ जाती हैं। जैसे समाज के तौर तरीके, नियम, कायदे, कानून हम सीखते हैं समाजीकरण की प्रक्रिया में। इसमें जो प्राथमिक एजेंसी है वो परिवार है, क्योंकि बच्चे ने जन्म सबसे पहले परिवार में लिया है और वो परिवार क्या है, मिनिएचर वर्जन है किसका, सोसाइटी का। तो सोसाइटी का ही छोटा रूप है। तो सोसाइटी के जो सबसे पहले नियम कायदे कानून बच्चा सीखेगा वो परिवार से सीखेगा। तो लगभग तीन साल तक आपका ये जो प्राइमरी सोशलाइजेशन है, फिर तीन साल से हम देखते हैं कि सेकेंडरी सोशलाइजेशन की तरफ वो बढ़ने लगता है, समाज में घुलने मिलने लगता है, है ना। तो आपका आय का कॉन्सेप्ट यहाँ फैमिली में बन जाता है। स्कूल, रिलीजन, कम्युनिटी, ये सब सेकेंडरी है। अगर फैमिली के साथ स्कूल आ जाए, स्कूल तो खैर हमेशा ही सेकेंडरी होगा। नेबरहुड का कई बार क्या होता है कि ये लोग नेबरहुड को सेकेंडरी में भी डाल देते हैं और प्राइमरी में भी डाल देते हैं। बस आपको ये देखना है फैमिली के साथ नेबरहुड है तो प्राइमरी में आएगा, अगर स्कूल के साथ नेबरहुड है तो सेकेंडरी में आएगा। नेबरहुड की अपने आप में कोई अस्तित्व अपना है नहीं, कोई आइडेंटिटी खास नहीं है नेबरहुड की। ठीक, आगे बढ़ेंगे Question number five. Question number five देखिएगा, आसान सा Question बट बहुत बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट Question है। जीन पियाजेज ideas on language and thought, यानी विचार पहले आया कि भाषा, भाषा और विचार के बारे में पियाजे के जो विचार हैं, which of the following statement is true, उसके बारे में कौन सी बात सही है। भाषा एवं चिंतन के संदर्भ में जीन पियाजे के अनुसार कौन सा कथन सही होगा। तो हमने ये बात टी एल से याद रख सकते हो आप, टीचिंग लर्निंग मटेरियल होते होंगे ना जब आप B Ed, D El Ed, B T C जो भी आपने किया होगा, तो टी एल एम्स होते थे टीचिंग लर्निंग मटेरियल, उससे आप टी एल याद रखोगे। पहले थॉट आया फिर लैंग्वेज आई, किसके अकॉर्डिंग, पियाजे। टी एल पी बना लीजिएगा आप टी एल एम का, ठीक है। टी एल पी का मतलब क्या है, थॉट के बाद लैंग्वेज आई, ऐसा कौन कह रहे हैं, पी फॉर पियाजे कह रहे हैं, ठीक। तो ये टी एल पी से आप याद रख सकते हैं। तो थॉट के, क्योंकि अब पेपर पास में है ना, तो हमें थोड़े फंडों का भी इस्तेमाल करना होगा, ठीक। तो लैंग्वेज एंड थॉट के बारे में सबसे हमें देखना है, पियाजे की बात हो रही है तो पहले थॉट आया होगा। थॉट डिटरमिन्स लैंग्वेज, यानी चिंतन भाषा का निर्धारण करता है, यानी पहले विचार आता है और फिर भाषा आती है, और विचार डिटरमिन करता है या सुनिश्चित करता है कि भाषा क्या होगी। यानी जब मैंने बोलना नहीं सीखा होगा तब भी मेरे दिमाग में पेन को लेके कोई विचार होगा, या जब मैं बोलती हूँ उससे पहले मैं सोच लेती हूँ, और ये चीज इतनी तेजी से होती है कि हमें पता नहीं लग पाता। तो थॉट, जो मेरा थॉट है किसी चीज के बारे में, वही तो सुनिश्चित करेगा कि मेरी भाषा क्या होगी, ठीक। तो चिंतन भाषा का निर्धारण करता है, ऐसा पियाजे कहते हैं। ए ऑप्शन ही सही है।
लैंग्वेज डिटरमिन्स थॉट ऐसा नहीं है, ये कोई भी नहीं कहता। इसको कई लोग वाइगोत्स्की से जोड़ लेते हैं। वाइगोत्स्की ने उल्टा नहीं कहा है कि पियाजे ने कहा है पहले थॉट आता है बाद में लैंग्वेज। वाइगोत्स्की ने ऐसा नहीं कहा कि लैंग्वेज पहले आती है, वो कह रहे हैं दोनों इंडिपेंडेंट हैं, एक, एक टाइम के बाद जाके मर्ज हो जाते हैं। तो ये तो किसी ने नहीं कहा। Language and thoughts are independent process, ऐसा एक बार को Vygotsky initial years of life में मानते हैं। Language and thoughts are innate propositions, यानी आंतरिक प्रवृत्तियां हैं, ऐसा भी पियाजे ने नहीं कहा। ठीक है ना, आगे बढ़ेंगे, Question नंबर 6 देखेंगे। Question नंबर 6 में क्या कह रहे हैं, आप पोल में जवाब देते रहेंगे। Two glasses hold the same amount of water, yet Anu thinks that the taller glass holds more. याद रखिएगा टॉलर ग्लास होल्ड्स मोर, यानी जो लंबा ग्लास है उसमें ज्यादा क्वांटिटी आती है पानी की, then <clears throat> more water than the wider but shorter. Wider but shorter मतलब चौड़ा और छोटे ग्लास से, ठीक। अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे this reasoning of Anu, Anu क्या है, बच्ची है, और ये कौन सी रीजनिंग है, दो ग्लासों में समान मात्रा में जल है, परंतु अनु सोचती है कि लंबे ग्लास में छोटे और चौड़े ग्लास से अधिक जल है। हम सबके साथ हुआ है बचपन में, है ना, हमारा पागल भी बनाया बड़ों ने कई बार। भाई एक ये ग्लास है जो कि लंबा है बट पतला है, टॉलर है, ठीक, लेकिन दूसरा ग्लास है जो कि वाइड है, लेकिन हो सकता है क्वांटिटी इसमें ज्यादा है, लेकिन इसकी शेप की वजह से अनु का ध्यान कहाँ है कि भैया ये जो लंबे वाला ग्लास है इसमें क्वांटिटी ज्यादा आएगी, है ना। ऐसा होता है ना कई बार, बाहर हम लोग चाय वाय पीने जाते हैं कई बार, तो वो आजकल ग्लासेस का ऐसा चलन है कि वो पतले और छोटे ग्लास होते हैं, और जो नॉर्मल कप होता है उसमें क्वांटिटी दिखने में छोटा होगा बट उसमें क्वांटिटी ज्यादा होगी, ठीक। तो ये हम कहेंगे हमारी साइकोलॉजी से खेल रहे हैं, वो उन्हें लग रहा है हम अभी तक हमारा सेंट्रेशन का गुण ही नहीं गया। कंजर्वेशन की कहानी है ये कि अनु को लग रहा है कि भैया शेप और साइज पे फोकस है, अनु का जो फोकस है वो शेप और साइज पे है कि भैया इसकी शेप ये टॉल दिख रहा है तो यही लंबा है, जबकि क्वांटिटी का खेल इसमें ज्यादा हो सकता है, ठीक। तो इसका मतलब क्या हुआ, कंजर्वेशन की कमी है अभी बच्चे में। लेकिन पूछा क्या है ये तो देख लीजिए सर, कंजर्वेशन जो लोग आंसर कर रहे हैं, देखिए सीरिएशन होगा नहीं क्योंकि ये सीरीज में लगाना होता है, जैसे असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर जिसको हम कहते थे, अपवर्ती और अनुवर्ती क्रम जो भी था। मैचुरेशन का यहाँ कोई रोल नहीं है, परिपक्वता का। बात हो रही है कि बच्ची को ऐसा लगता है कि बड़े ग्लास यानी टॉलर जिसकी हाइट ज्यादा है उसमें ज्यादा क्वांटिटी आएगी पानी की, और जो चौड़ा है बट छोटा ग्लास है उसमें कम आएगी। तो ये जो रीजनिंग है ये सेंट्रेशन का गुण है, इसका जो आधार है वो सेंट्रेशन है। कंजर्वेशन, ये लैक ऑफ कंजर्वेशन है, कंजर्वेशन इसको नहीं कहेंगे। कंजर्वेशन यानी संरक्षण अगर अचीव हो चुका होता तो ये बात ही नहीं कहती अनु, फिर तो उसको समझ आ जाता भाई कोई फर्क नहीं पड़ता शेप और साइज के चेंज होने से, क्वांटिटी तो सेम रहेगी, चाहे आप 100 एमएल पानी इसमें रखो, इसमें रखो, बॉटल में रखो, बराबर ही रहेगा। कंजर्वेशन अगर आ जाता तो उसमें इतनी समझ आ जाती, तो कंजर्वेशन अभी आया नहीं है, संरक्षण अभी आया नहीं है। तो ये लैक ऑफ कंजर्वेशन होता तो फिर भी सोच लेते, कंजर्वेशन नहीं है ये, है ना, संरक्षण नहीं है, ये सेंट्रेशन है, केंद्रीयता है। और ये सेंट्रेशन की वजह से कंजर्वेशन की कमी होती है। लैक ऑफ कंजर्वेशन किसकी वजह से? सेंट्रेशन का गुण है। जिस दिन हम बात करें सेंट्रेशन की, तो सेंट्रेशन का क्या मतलब है? सेंट्रेशन का मतलब है आपका पूरा फोकस, पूरा सेंटर ऑफ अटेंशन किसी एक गुण पे है किसी चीज की। यानी अगर बच्चे का ध्यान शेप पे है कि भैया शेप जो है वो इसकी पतली है ग्लास की, तो उसका ध्यान फिर सिर्फ शेप पे है, ये नहीं है कि इसकी चौड़ाई कम है, है ना। तो वो सेंटर्ड है, उसका ध्यान केंद्रित है सिर्फ हाइट पे। जब आपका ध्यान किसी एक ही गुण पे केंद्रित होता है तो वो सेंट्रेशन हो जाएगा, आप बाकी गुण भूल जाएँगे, है ना। आप ये भूल जाएँगे कि भैया इसकी सिर्फ हाइट के अलावा और भी तो चीजें हैं, वो हम देख ही नहीं पा रहे। या कोई बॉटल है मान लीजिए, तो इसमें क्वांटिटी के अलावा इसका कलर, शेप, साइज कुछ तो देखेंगे नहीं। तो सेंट्रेशन में आपका पूरा ध्यान एक ही गुण पे चला जाता है और आप दूसरे एस्पेक्ट्स नहीं देख पाते, जिसकी कमी से, जिसकी वजह से कंजर्वेशन की कमी हो जाती है। इसका उल्टा होता है डिसेंट्रेशन। अगर इसको ऐसे भी लिख सकता था कि बच्चों को प्रॉब्लम कहाँ है, तो आप कहते हैं डिसेंटर करने में प्रॉब्लम है, ऑप्शन चेंज करके डिसेंटर कह देता। डिसेंटर क्या होता है? विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण कब होगा कि भाई वो डिसेंटर करके नहीं देख पा रहा कि बेशक इसकी जो हाइट है वो ज्यादा है लेकिन चौड़ाई कम है, वाइड कम है ये ग्लास, तो वो डिसेंटर अगर करना सीख जाएगा तो फिर कंजर्वेशन आ जाएगा। तो लैक ऑफ कंजर्वेशन है, क्यों? क्योंकि डिसेंटर करने में प्रॉब्लम है या सेंट्रेशन अभी भी है, वो एक ही गुण पे फोकस कर पा रहा है। ठीक, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट Question पे। और ये कहाँ आती हैं, ये जो क्षमताएँ हैं आपकी, ये कहाँ आती हैं? पियाजे की कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज हमें पता है मूर्त संक्रियात्मक 7 से 11 वर्ष की अवस्था है। सीसीएस से मैंने आपको बताया हुआ है, सीसीएस ये चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी नहीं है, C for conservation, C for classification और सीरिएशन। कंजर्वेशन यानी संरक्षण के क्वांटिटी चेंज नहीं होती शेप और साइज के बदलने से, आकार के बदलने से अभिजीत, या प्रकार के बदलने से मात्रा सेम रहती है। क्लासिफिकेशन क्या है कि आप गुण के आधार पे जो ट्रायंगल वाली चीजें हैं उनको एक जगह पे क्लासिफाई कर पाए, वर्गीकरण कर पाए उनका, कोई दूसरी शेप के बर्तन है तो उनको एक साथ रख पाए। सीरिएशन क्या है कि आप सीरीज में लगा पाए, छोटे से बड़ा क्रम और बड़े से छोटा। ठीक, तो ये तीनों गुण 7 से 11 वर्ष की अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा अचीव करता है एज पर पियाजे। नेक्स्ट Question है रिवर्सिबिलिटी, यानी ये भी पियाजे से ही Question है। Reversibility, the ability to reverse actions is a basic accomplishment of which stage as given in the Piagetian theory of cognitive development. पियाजे के अनुसार या पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार प्रतिवर्तीयता, यानी कि जो रिवर्स करना है चीजों को, है ना, प्रतिवर्तीयता किसी क्रिया को उल्टे क्रम में कर पाना किस चरण की बुनियादी उपलब्धि है, यानी रिवर्सिबिलिटी कब आती है बच्चे में। अब इस रिवर्सिबिलिटी भी जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं कंजर्वेशन से। ठीक, रिवर्सिबिलिटी क्या है, ये पेपर है हमारे सामने और इस पेपर को क्या किया, ये कर दिया, है ना। अब बच्चा सोचेगा कि अब तो ये रिवर्स नहीं किया जा सकता, हालाँकि इसको रिवर्स करना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसको प्रेस व्रेस लगा करके और इसको तब जाके अब ठीक किया जाएगा, लेकिन हाँ इसको रिवर्स किया जा सकता है। अब इसका मतलब ये नहीं अब ये इतना ही बन गया तो अब ये फाइनल है, इसको रिवर्स करना संभव है। यानी बर्फ पानी बन सकती है और पानी बर्फ बन सकता है, ये रिवर्सिबिलिटी है, है ना, ये रिवर्सिबिलिटी है, ये वापस से ऐसा हो गया। ठीक, तो रिवर्सिबिलिटी का मतलब है हम रिवर्स कर सकते हैं किसी एक्शन को। भाई आपने आटे की जब, आटे से एक छोटा सा वो बनाया रोटी बनाने के लिए, उसको आप प्रॉपर रोटी बना सकते हो और फिर से उसको आटा बना सकते हो, समझ पा रहे हो, शेप रिवर्स कर सकते हो। तो ये वही है, है ना। आप घर से निकले और मंदिर तक गए और मंदिर से वापस आने में बच्चे को दिक्कत होगी फिर, क्योंकि रिवर्स एक्शंस में दिक्कत हो रही है, जाने में दिक्कत नहीं है, रिवर्सिबिलिटी में दिक्कत है, वापस आने का रास्ता वो कई बार भूल जाएगा। तो जब ये रिवर्सिबिलिटी आ जाती है कि भैया बर्फ पानी बन सकती है और पानी बर्फ बन सकता है, तो उस स्टेज को हम कहते हैं कॉन्क्रीट ऑपरेशनल मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, 7 से 11 वर्ष। वो समझ जाएगा कि भैया रिवर्सिबिलिटी संभव है। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी है ना। बहुत मजे कर रहे हो आप लोग कमेंट्स में, मुझे लग रहा है बहुत बढ़िया। लाइक शेयर करना आप लोग भूल रहे हैं शायद, वो भी करते रहेंगे खुशी खुशी से पढ़ाई के साथ साथ, है ना। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये प्याजे की 4 अवस्थाएं हैं। एसपीसीएफ बिल्कुल सही सीक्वेंस में लगाया हुआ है इन्होंने, एसपीसीएफ ये 4 अवस्थाएं हैं, यही सीक्वेंस है। एसपीसीएफ सेंसरी मोटर जन्म से 2 वर्ष, गत्यात्मक अवस्था कहते हैं इसको, प्री ऑपरेशनल 2 से 6 वर्ष, साथ में मिल जाएगा कई जगह पे, और कॉन्क्रीट ऑपरेशनल मूर्त संक्रियात्मक 7 से 11 और 11 से 15। ठीक, ये 4 अवस्थाएं हैं प्याजे की। आगे बढ़ेंगे Question नंबर 8 पर। Question नंबर 8 पढ़िएगा, गणित की बात हो रही है। क्या कह रहे हैं भैया ये गणित वाले? कह रहे हैं अब मैथमेटिक्स टीचर यानी गणित का शिक्षक है, is using more skilled peers, is using more skilled peers to support and guide the other students. वो पीयर्स, वो साथी उनकी क्लास के जो ज्यादा स्किल्ड हैं किसी काम को करने में, उनको हेल्प करने के लिए कहा गया है दूसरे बच्चों को जिनको वो Question समझने में दिक्कत आ रही है। कुछ बच्चों को समझ में आ गया है, वो उनको समझा रहे हैं जिनको समझने में दिक्कत है। Which theoretical frame is she trying to apply? कौन सा फ्रेम है ये? यानी गणित की अध्यापिका उच्चतर कौशलपूर्ण छात्रों को अपने सहपाठियों की सहायता करने को कह रहे हैं। यानी उच्चतर, ये जो मोर स्किल्ड पीयर्स हैं ये क्या है? मोर नॉलेजेबल अदर बन गए, यहाँ पे एम के ओ बन गए, जो कि वाइगोत्स्की कहते हैं, यानी जो व्यक्ति आपसे ज्यादा जानता है वो आपको सिखा सकता है किसी एक विशेष क्षेत्र में, है ना। इसमें एज का कोई मतलब नहीं है कि बच्चे सेम एज के हैं तो सिखा नहीं सकते, है ना। तो उस केस में क्या है, ये लेव वाइगोत्स्की की ही थियरी हुई। Lev Vygotsky is theory of social construction. Lev Vygotsky का सामाजिक संरचनावाद का सिद्धांत है कि बच्चा समाज संस्कृति से, अपने ग्रुप से, अपने से बड़े छोटे किसी से भी सीख सकता है, जिसको भी उस चीज में नॉलेज होगी। ठीक, और ये कहाँ होता है? ये होता है ZPD में। दो तीन बातें हैं जो वाइगोत्स्की से आपको ध्यान में रखनी है। एक तो उनकी थियरी का नाम क्या है, सोशियो कल्चरल अप्रोच है, यानी सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत है। ये कह रहे हैं जब बच्चा समाज और संस्कृति में इंटरेक्ट करता है, अन्योन्य क्रिया करता है, अंतःक्रिया करता है, बात करेगा, डिस्कशन करेगा, ग्रुप में एक्टिविटी करेगा, तो वो सीखेगा एक दूसरे से बहुत कुछ। और ये जो थियरी है ये है किसकी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, क्योंकि हम इसके नाम से कई बार ये भूल जाते हैं कि पता नहीं किस चीज की थियरी है। तो ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी संज्ञानात्मक विकास की थियरी है। संज्ञानात्मक मतलब हमारी बुद्धि, हमारी मानसिक क्षमताओं का विकास, ठीक। तो वाइगोत्स्की कह रहे हैं कि समाज और संस्कृति से सीखता है। दूसरी बात जो हमने यहाँ पे देखी, पीयर इंटरेक्शन की बात की है इन्होंने, और ये कह रहे हैं ZPD, इस पे किसी और दिन भी चर्चा करेंगे अलग से थियरी वाले सेशन में। ZPD यानी एक जोन है जहां आप सीख सकते हैं, है ना, यानी आप कुछ जगह पे अटकते हैं, कुछ चीजें आप खुद कर लेते हैं। सीटेट में कुछ सब्जेक्ट्स में आपको समस्या होगी, कुछ में आप खुद कर लेते हैं, तो उनमें आपके नंबर आ जाते हैं, और जिनमें नहीं आ पाते उनके लिए फिर आप यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, मेरे साथ जुड़ रहे हैं। ये क्या है, क्योंकि आप सीटेट क्लियर कर सकते हैं, ये आपके ZPD में है, यानी संभावित विकास के क्षेत्र में है। यहां पर आज आप खुद हैं, यहां तक जाने की क्षमता रखते हैं। ये जो जाने की क्षमता वाली कहानी है, इसमें कोई हेल्प करेगा, इस हेल्प की प्रोसेस को स्कैफोल्डिंग कहेंगे। तो ये जो प्रोसेस ऑफ हेल्प है इसको स्कैफोल्डिंग कहेंगे। लेकिन जो हेल्प कर रहा होगा उसको मोर नॉलेजेबल अदर कहेंगे। जैसे आप मुझे यहाँ पे मोर नॉलेजेबल अदर कह सकते हैं, है ना, चाहे वो आप, आपसे एज में छोटा हो व्यक्ति या बड़ा हो, उस क्षेत्र में अगर आपसे ज्यादा जानता है, हो सकता है आप मुझे मैथ्स पढ़ाते हैं और मैं आपके साथ सीडीपी डिस्कस कर लूं, तो ये क्या हुआ, मोर नॉलेजेबल अदर देगा स्कैफोल्डिंग। स्कैफोल्डिंग देगा कौन, मोर नॉलेजेबल अदर। ये कोई टेक्नोलॉजी हो सकती है, कोई व्यक्ति हो सकता है। हेल्प देने को, टेम्परेरी हेल्प को, अस्थायी मदद को स्कैफोल्डिंग या मचान कहते हैं। ये जो दायरा है जिसमें हेल्प दी जा रही है वो ZPD है, कि आप संभावना है कि आपका विकास यहां तक हो सकता है, ये टॉपिक आपको समझ आ सकता है। अगर मैं 3 साल के बच्चे को कहूं तो वो उसके ZPD में नहीं है कि मैं उसको प्याजे पढ़ा दूं, प्याजे नहीं समझ आएगा उसको, है ना, वो रटेगा भी अगर आएगा भी तो। खैर, तो ये लेव वाइगोत्स्की का कॉन्सेप्ट है कि बात हो रही है कि जो ज्यादा मोर नॉलेजेबल अदर्स हैं, जो कि स्किल्ड पीयर्स हैं, वो दूसरे बच्चों को सिखा रहे हैं जिनको उस कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत आ रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 9 है, पोल में जवाब दीजिएगा। Which of the following is the basis of Lev Vygotsky's views on development, यानी वाइगोत्स्की के विचार क्या हैं बच्चों के विकास के बारे में। मैचुरेशन एंड कल्चर को फोकस करते हैं। देखो लेव वाइगोत्स्की की बात आती है तो SCL याद रखते हैं हम, सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज, इन तीन चीजों को बहुत ज्यादा महत्व दिया है, समाज, संस्कृति और भाषा। भाषा क्या है, एक टूल है, ठीक है ना। तो मैचुरेशन की बात पियाजे करते हैं। मैचुरेशन का मतलब क्या है, हेरिडिटी से जुड़ा हुआ है, जेनेटिक्स से जुड़ा हुआ है। जेनेटिक्स की बात, बायोलॉजिकल एस्पेक्ट की बात वाइगोत्स्की नहीं करते। तो कल्चर तो ठीक था बट मैचुरेशन गलत हो गया, हमें तो दोनों सही चाहिए। लैंग्वेज एंड फिजिकल वर्ल्ड, भाषा और भौतिक वर्ल्ड नहीं, सोसाइटी की ये ज्यादा बात कर रहे हैं, है ना। एक होता है फिजिकल वर्ल्ड, पेड़ पौधे, आसपास चीजें हैं, लोगों से इंटरेक्ट करना सोशल वर्ल्ड है, तो इसकी फिजिकल वर्ल्ड की बात पियाजे ज्यादा करते हैं। लैंग्वेज एंड कल्चर, ये बात सही है, है ना। लैंग्वेज एंड कल्चर, भाषा और संस्कृति, देखो SCL में से ही फंस जाएगा, यहाँ सोसाइटी का ऑप्शन नहीं था, कल्चर और लैंग्वेज ये दोनों आ गए। तो language and culture, language and maturation again ये पियाजे का कॉन्सेप्ट है, तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, भाषा और संस्कृति पर फोकस किया है। ये एक क्वेश्चन, लड्डू क्वेश्चन ऐसा आना ही है, चाहे वो स्टीरियोटाइप के नाम पे आए। Gender is a dash concept, इसको हिंदी में जरूर पढ़ लीजिएगा, एक सेकंड देकर के ट्रांसलेट कर लीजिएगा। जेंडर लिखा हुआ है इंग्लिश में और अगर सेक्स लिखा हुआ है तो आंसर चेंज हो जाएगा। सेक्स लिखा हो तो आप कहेंगे सेक्स क्या है, एक बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट है, यानी जैविक संरचना है। हम बायोलॉजिकली जैसे बने हैं, मेल हैं फीमेल हैं बेसिकली, तो वो सेक्सुअल एस्पेक्ट हो गया। अगर जेंडर की बात करें तो ये समाज ने बनाया है। कोई भी काम कोई भी कर सकता है भाई, खाना पुरुष भी बना सकते हैं, महिलाएं भी बना सकती हैं, कोई भी बना सकता है। तो जेंडर क्या है? सोशल कंस्ट्रक्ट है, जेंडर सामाजिक संरचना है। वहीं अगर हम बात करें सेक्स की तो ये एक जैविक संरचना है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, हिंदी में दोनों को लिंग ही लिखता है, तो कोशिश कीजिएगा हिंदी में जरूर पढ़ लें, यहाँ तो जेंडर दिया हुआ है, ठीक। तो ये एक नंबर में क्वेश्चन कई बार आया हुआ है कि जेंडर क्या है, सामाजिक संरचना है। आपके सिलेबस में भी गिवन है, gender is a social construct, समाज ने बनाया है। जो हम कपड़े पहन रहे हैं, जैसे हम रह रहे हैं, बाल रख रहे हैं, ये सब सामाजिक संरचना है, जेंडर के पार्ट है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11 पर। नीता की बात हो रही है। नीता देखिए आपकी कोई सहेली तो नहीं है Neeta. Neeta can recognise and classify all varieties of animals, यानी नीता जो है वो पहचान पाती है और क्लासिफाई कर पाती है, है ना, वर्गीकृत कर पाती है सभी वेराइटीज को एनिमल्स की, कि भैया ये डॉग में आएगा, है ना, ये डॉग है, ये काउ है, ये ये है, ऐसे अलग-अलग क्लासिफिकेशन कैटेगरीज में बांट पाती है जब वो एनिमल्स को देखती है। कौन? नीता एक बच्ची है, ठीक है जी। <clears throat> एनिमल्स, प्लांट्स, प्लांट्स की भी भैया ऐसी, ऐसी जानकारी है उसको कि ये वाला प्लांट ये है, ये वाला प्लांट ये है, इसको पानी चाहिए होता है, इसको नहीं चाहिए होता है, इसको इंडोर में रखते हैं, इसको आउटडोर में रखते हैं। मेटल्स की क्वालिटी, मिनरल्स की क्वालिटी, मतलब ये सारी चीजें कहाँ पाई जाती हैं? नेचर में पाई जाती हैं, चाहे वो एनिमल्स हो, प्लांट्स हो, मेटल्स हो, मिनरल्स हो, है ना। तो ये सब कहाँ है भैया? नेचर में है। तो नेचर से रिलेटेड जितनी भी चीजें उनको पहचानने में नीता इंटेलिजेंट है। तो as per Howard Gardner's theory of multiple intelligence, भाई हावर्ड गार्डनर ने जो बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया कि लोग कई प्रकार से बुद्धिमान हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि बुद्धि का मतलब ये है कि आप मैथ्स में अच्छे हैं तो सिर्फ मैथ्स में अच्छे हैं तो इंटेलिजेंट है, अदरवाइज नहीं होंगे। ये कह रहे हैं कोई बोलने में अच्छा हो सकता है, कोई म्यूजिक में अच्छा हो सकता है, कोई गार्डनिंग में यानी अपने नेचर को, प्रकृति को समझने में अच्छा हो सकता है, कोई लोगों को समझने में अच्छा हो सकता है, जो कि इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस कहलाती है, ठीक। तो which of the following type of intelligence she demonstrating, यानी बुद्धि का प्रदर्शन, किस बुद्धि का प्रदर्शन कर रही है यदि बच्ची धातुओं को, खनिजों को, जानवरों को, पौधों को वर्गीकृत कर सकती है, यानी नेचर में जो भी चीजें हैं उनको समझ पाती है, तो नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस है, यानी प्रकृतिवादी बुद्धि है। ये गार्डनर्स में, फार्मर्स में, जो बॉटनिस्ट वगैरह हैं उनमें पाई जाती है, ठीक है ना। चलिए खैर, होते ना कुछ लोगों को बड़ा शौक है, हमारी एक आंटी है उनको बहुत शौक है, तो नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस कहेंगे इसको। <clears throat> इंटरपर्सनल ये लोगों के साथ डील करने में, लिंग्विस्टिक जिसकी भाषा पे पकड़ हो, कोई नेता भी हो सकते हैं ये, अदरवाइज, जो लिंग्विस्ट होते हैं, राइटर्स हो सकते हैं, भाषा का प्रयोग करने वाले, इवन टीचर्स में भी कई बार पाई जा सकती है। इंट्रापर्सनल होती है खुद को जानने वाली बुद्धि, तो B option is the right answer. ये फिलोसोफर टाइप लोगों में मिलेगी इंट्रापर्सनल। क्वेश्चन नंबर 12 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे और समझेंगे। To cater to individual differences, यानी व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ध्यान रखने के लिए in her class a primary school teacher should, भाई व्यक्तिगत विभिन्नता है मतलब कोई भी दो लोग बिल्कुल सेम नहीं होते, अगर हम सब सेम होते तो रोबोट्स बन जाते। तो हमारी इंटरेस्ट में, हमारी रुचियों में सेम लोगों को दो गाने भी नहीं पसंद, मतलब सेम गाना भी सबको पसंद हो जरूरी तो नहीं है, है ना। आप देखते हैं किसी का फेवरेट एक्टर कोई और है, किसी का फेवरेट स्पोर्ट कोई और है, किसी का मन किसी चीज में ज्यादा लगता है, किसी का नहीं भी लगता है। तो हम सब में इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, व्यक्तिगत विभिन्नताएं हैं, कोई भी दो लोग बिल्कुल सेम नहीं होते, थोड़ा बहुत अंतर पाया जाता है, चाहे वो हमारे रंग रूप में हो, हमारी रुचियों में हो, यानी हमारे interest, aptitude, attitude, colour, shape, size, हम सभी में विभिन्नता पाई जाती है, जो कि एक अच्छी बात है। ठीक, तो अगर हम कहें तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस को केटर करने के लिए जब अलग-अलग तरह के बच्चे हैं तो पढ़ाएंगे भी अलग-अलग तरह से, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Make strict rules for everyone और पनिशमेंट दे दो जो ना माने। तो सबके लिए सेम रूल, सबके लिए सेम एग्जाम्पल कैसे चलेगा? जब बच्चे अलग हैं उनके लिए चीजें भी अलग होनी चाहिए सिखाने की, है ना। तो सेम रूल से क्या होगा, ये रिजिडिटी है, हमें फ्लेक्सिबिलिटी की तरफ जाना है बच्चे के लिए, जहां बच्चा खुश हो वो ऑप्शन बढ़िया है। Focus on standardised paper pencil test, यानी सबके लिए पेपर पेंसिल टेस्ट। हो सकता है कोई बच्चा अपनी बात को ओरली समझाने में बहुत अच्छा हो, पेपर पेंसिल में वो ना कर पाता हो, तो स्टैंडर्डाइज नहीं, फ्लेक्सिबल चाहिए हमें यहाँ पे, या डिफरेंशिएटेड चाहिए। Have uniform curriculum, differentiated curriculum चाहिए, यूनिफॉर्म नहीं। यूनिफॉर्म होती है जैसे स्कूल में आप सब एक जैसे कपड़े पहन के जाते हैं ना, तो अगर सबके लिए करिकुलम सेम है, थोड़ा भी अंतर नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज उसमें शामिल नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स शामिल नहीं है। फार्मर्स पे दूसरा चैप्टर है, आ, स्पेस की बात हो रही है वहां पे, तीसरा चैप्टर है कोई माउंटेन चढ़ रहा है, तो ये क्या है, विभिन्नता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एग्जाम्पल हैं। तो यूनिफॉर्म नहीं होना चाहिए करिकुलम, सबके लिए एक जैसा या बिल्कुल सेम तरह की चीजें नहीं होंगी। डी ऑप्शन ही बचता है, यही सही होगा। Provide diverse learning experiences to students, यानी विद्यार्थियों को अधिगम के विविध अवसर प्रदान करना, डिफरेंट डिफरेंट तरीके, कभी किसी को आप फील्ड ट्रिप पे ले जा रहे हैं, कभी कभी बच्चों को आप स्पोर्ट्स खिलवा रहे हैं, कभी बच्चों को आप क्लास में क्यू एंड ए या डिस्कशन चल रहा है, कभी आप लेक्चर दे रहे हैं, मतलब डिफरेंट तरीके से आप पढ़ा रहे हैं। डाइवर्स बच्चे हैं तो डाइवर्स तरीके से आप पढ़ा रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट वेज में इंडिविजुअल डिफरेंसेस को केटर कर रहे हैं आप, ठीक है ना। आगे बढ़ेंगे Question नंबर 13 पर। Question नंबर 13 क्या है? 8 ईयर ओल्ड रोहित, 8 साल का बच्चा है रोहित, रीजंस, एज पे फोकस कीजिएगा, reasons stealing is wrong because stealing behaviour can lead to his rejection by others. भैया स्टीलिंग बुरी क्यों है, चोरी करना बुरी बात क्यों है? क्योंकि दूसरे उसको रिजेक्ट कर देंगे। अगर घर में पता लगा, भाई बहन को पता लगा, दोस्तों को पता लगा, तो वो कहेंगे तुम आज से मेरे दोस्त नहीं, तुम तो चोर हो यार, चोर को कौन दोस्त बनाता है, है ना, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आप चोरी करेंगे तो चोरी करना किस लिए बुरी बात है? इसलिए नहीं कि किसी की सामान किसी का या किसी का कोई भी चीज आपने बिना बताए उससे ले लिया, ये गलत बात है या नहीं करना चाहिए, किसी सामने वाले के मतलब चॉइस का हम ध्यान रखें या कुछ भी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई रीजनिंग नहीं है। रीजनिंग क्या है? चोरी करना इसलिए बुरी बात है क्योंकि दूसरे रिजेक्ट कर देंगे। अगर बच्चा चोरी करके लाए और माँ बाप कहें अरे वाह शाबाश तुमने तो बहुत अच्छा काम किया, तो वो चोरी करना उसके लिए सही हो जाएगा इस स्टेज में, 8 साल की उम्र में। तो रीजन क्या, रीजन क्या दिया है? रिजेक्शन हो जाएगा, दूसरे रिजेक्ट कर देंगे।
कौन सी स्टेज है ये? मतलब अप्रूव नहीं करेंगे, अच्छा बच्चा नहीं कहेंगे, तो ये good boy good girl orientation है, good boy good girl orientation है। ये वही वाली बात है, मान लीजिए बच्चे कई बार होते हैं ना बहुत परेशान करते हैं, तो या बच्चा मान लो चोरी करके लाया और मम्मी ने कहा बात मत करियो आज से मेरा बच्चा नहीं है तू, है ना, तो अब बच्चा नहीं है, मम्मी ने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, मैं तेरी मम्मी नहीं हूँ आज से। चोरी तो खैर बड़ी बात हो गई, छोटी छोटी चीजों पे भी हो जाता है ऐसा। तो अब बच्चा परेशान है, वो अगली बार वो चीज नहीं करेगा, उसके लिए वो गलत हो गया, क्योंकि मम्मी कह देती है मैं तेरी मम्मी नहीं हूँ, तू मेरा बच्चा नहीं है, खत्म, रिजेक्शन। तो rejection good boy good girl orientation में आता है कि माँ बाप या आसपास वाले आपको अप्रूव करेंगे कि आप अच्छे व्यक्ति हैं, अगर आप ऑनेस्ट होंगे तो लोग आप पे गौरवान्वित महसूस करेंगे। तो अच्छा लड़का अच्छी लड़की सुनने के लिए आप ये करते हैं, जो कि बुरी बात नहीं है, क्योंकि ये स्टेजेस हैं, धीरे धीरे एज के साथ मॉरलिटी के रीजंस चेंज होते रहते हैं। ठीक, पनिशमेंट एंड डिसोबीडियंस, ये होता है कि आप दंड से बचने के लिए आज्ञा का पालन कर रहे हैं, दंड मिलेगा इसलिए आप आज्ञा मान रहे हैं, अदरवाइज आपको घंटा फर्क नहीं पड़ता, है ना। सोशल ऑर्डर ओरिएंटेशन ये होता है समाज में नियम बने रहें, ये थोड़ी सी अच्छी बात है कि भाई समाज में अगर सब नियम तोड़ेंगे तो फिर कैसे चलेगा, और समाज में एक ऑर्डर बना रहे हैं उसलिए मान रहे हैं आप। यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल तो हाईएस्ट लेवल हो गया, सिक्स्थ लेवल हो गया, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, A option is the right answer. ये कौन सी स्टेज है? ये थर्ड स्टेज है, सेकेंड लेवल की कन्वेंशनल यानी पारंपरिक स्तर की पहली स्टेज, और वैसे देखें तो थर्ड स्टेज। टोटल सिक्स स्टेजेस दी हैं कोहलबर्ग ने और तीन स्तर दिए हैं, हर एक लेवल पे दो स्टेजेस हैं। आगे बढ़ेंगे Question नंबर 14, ये सारी कलेक्शन ऑफ स्टूडेंट्स वर्क यानी बच्चों के काम का कलेक्शन। आपने एक फाइल में कलेक्ट करके रखा है कि बच्चे ने ये पेंटिंग बहुत अच्छी बनाई थी, ये ड्रॉ बहुत अच्छा करता है, ये स्पोर्ट्स में बड़ा अच्छा है, उस दिन छक्का लगाया था, उस दिन ये किया था, एक फाइल बनाई हुई है आपने बच्चे के काम की, कलेक्शन ऑफ वर्क की, उसकी अचीवमेंट्स की। On a variety of task throughout the throughout the meant for keeping a record of their performance, ताकि आपको पता लगे कि बच्चा कैसे परफॉर्म करता है। तो हर बच्चे के लिए एक एक फाइल बनाई हुई है, है ना। इसको रूब्रिक कहेंगे। रूब्रिक होता है एक पैमाना, एक सेट स्टैंडर्ड कि इतने क्वेश्चंस हार्ड होंगे, इस लेवल के क्वेश्चंस होंगे, इस तरह के क्वेश्चन डाले जाएंगे। रूब्रिक एक पैमाना है, ये कोई फाइल कलेक्शन वाला काम नहीं है। और इसको सिर्फ फाइल तो नहीं कहेंगे ऐसी, तो फिर और भी फाइल्स हो सकती हैं। डेटा शीट, सिर्फ डेटा भरा हुआ है इसमें, इतने परसेंट ये वो नहीं, यहाँ पे पिक्चर्स भी हो सकती हैं। तो ये पोर्टफोलियो है जिसमें कलेक्शन होता है, प्रोग्रेसिव कलेक्शन होगा, आपके रिकॉर्ड कीपिंग रखी जाएगी जो भी बच्चे की अचीवमेंट्स हैं। जैसे आप आजकल लोग एक्टर एक्ट्रेस बनते हैं या मॉडलिंग में जाते हैं तो एक पोर्टफोलियो तैयार होता है, सुंदर सुंदर फोटोज की आपने एक फाइल बनवाई हुई है। उसी तरह से बच्चे के अच्छे कर्मों की पूरा जो भी उसका काला चिट्ठा है, कच्चा चिट्ठा है, व्हाटएवर, अच्छी चीजें हैं बुरी चीजें जो भी है उसमें रखेंगे, बुरी तो नहीं रखते खैर। चलिए D option is the right answer. <clears throat> Question number 15 देखिएगा, Question नंबर 15 देखिएगा, इन अ प्रोग्रेसिव स्कूल यानी एक प्रगतिशील विद्यालय, किसने? जॉन डुई ने स्थापना की थी। जॉन डीवी कह देते हैं इनको हिंदी में हम। तो जॉन डुई ने शिकागो में इन स्कूल्स को, प्रोग्रेसिव स्कूल्स को लैब स्कूल्स भी कहा गया, पेपर में पूछा जा चुका है, लैब ही कहेंगे हिंदी में भी, लैब स्कूल्स भी कहा गया। शिकागो में उन्होंने स्थापना की, लर्निंग बाय डूइंग की बात करते हैं, करके सीखने की, बच्चे को एक्टिव रखने की, चाइल्ड सेंटर्ड, बाल केंद्रित शिक्षा की बात कर रहे हैं। अपनी वाइफ के साथ इन्होंने स्कूल्स खोले थे, तो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की इन्होंने बात की। ये सीसीई अपने आप में सीसीई का मतलब वो है कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव। ये मैंने ऐसी शॉर्ट फॉर्म बनाई हुई है, कंफ्यूज मत हो जाना इससे, ठीक। तो बच्चा जहाँ एक्टिव होगा वो बढ़िया होगा। इन्होंने कहा लर्निंग क्या है, एक सोशल एक्टिविटी है, है ना, सोशल है, और बच्चा जहाँ एक्टिव हो करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग। तो एक्टिव एक्सप्लोरर्स माना है बच्चे को, सक्रिय अन्वेषक माना है, जहाँ वो एक्टिविटी करेंगे। फॉलोअर्स नहीं, एक्सप्लोरर्स। फॉलोअर होता है एक्टिवली आप फॉलो कर रहे हैं, आपके गुरुजी ने यानी किसी ने कुछ कह दिया और आप वही मान रहे हैं, है ना। पैसिव फॉलोअर चुपचाप से फॉलो कर रहे हैं, एक्सप्लोरर्स नहीं। एक्टिव एक्सप्लोरर है बच्चा, नन्हे वैज्ञानिक के जैसा है। Question नंबर 16 देखिएगा, हालाँकि नन्हे वैज्ञानिक एग्जैक्ट जो टर्म में कहा वो पियाजे ने कहा। Question नंबर 16 कहता है fluency, elaboration and flexibility. Fluency क्या है? बहुत सारे आइडियाज, कोई प्रॉब्लम आपको बताए या किसी चीज पे सोचने को कहे तो आप डिफरेंट तरीके, सैकड़ों तरीके बता देते हैं, इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, है ना। इलेबोरेशन क्या है, आप डिटेल में उसको समझा देते हैं चीजें निकाल करके। फ्लेक्सिबिलिटी क्या है, एक तरीका काम नहीं किया दूसरा, दूसरा नहीं किया तीसरा। ये किसके गुण हैं? ये क्रिएटिविटी के गुण हैं, है ना। ये रचनात्मकता के गुण है, सृजनात्मकता के गुण है। रचनात्मकता क्या होती है? कुछ नया, कुछ ओरिजिनल करने की क्षमता, कुछ नोवल करने की क्षमता, नोवेल्टी या फिर ओरिजिनल, ओरिजिनलिटी यानी मौलिकता होगी। डाइवर्जेंट थिंकिंग होगी, अब सारी चिंतन होगा, out of the box thinking होगी, ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी, है ना। ये सारे वर्ड याद रखने हैं। लेटरल थिंकिंग भी क्रिएटिविटी से जुड़ी हुई है, ठीक है। लेटरल थिंकिंग मतलब लीक से हटके सोचना, ठीक। तो क्रिएटिविटी से जुड़े हुए, क्रिएटिविटी के चार एलिमेंट्स होते हैं, F F O E. F F O E क्या है? फ्लुएंसी यानी नंबर ऑफ आइडियाज फ्लुएंटली आते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन होता है, एक तरीका काम नहीं किया दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा, ओरिजिनलिटी यानी कॉपीड नहीं होता, अपना खुद का ओरिजिनल मौलिक चिंतन होता है, इलेबोरेशन इस चीज को एलेबोरेट कर पाएँगे आप। तो ये चार विशेषताएँ हैं, इनसे एक Question आ जाता है। बाकी के तीन ऑप्शन अगर हम देखें यहाँ पे तो वो ऑपोजिट हैं। ईगोसेंट्रिज्म का मतलब है सिर्फ एक ही चीज पे फोकस है, तो फिर कहाँ से फ्लेक्सिबिलिटी बची। एक्सटर्नल मोटिवेशन अगेन ये क्रिएटिविटी का लक्षण नहीं है, है ना। ऐसा हो सकता है आपको बहुत टाइम लग जाए कुछ नया बनाने में, आप कोई बाहर से मोटिवेट ना भी करे, है ना। भाई आज आप देख रहे हैं इतनी क्षमता में, अब से जब छह साल पहले ये चैनल शुरू हुआ था तो कोई एक्सटर्नल मोटिवेशन थोड़ा ना थी, है ना, कि बच्चे थोड़ा ना पढ़ाते हैं। लोगों ने ये भी बोला अरे उन्नीस साल के बच्चों को, इक्कीस साल के बच्चों को क्या पता होता है, है ना। तो ये एक्सटर्नल मोटिवेशन पे क्रिएटिविटी काम नहीं करती, वो तो पचास बार फेल हो गए, एक बार कोई ओरिजिनल चीज निकल के आएगी। फंक्शनल फिक्सनेस की जब हम बात करें तो ये कि सिर्फ एक ही तरीके से आप ट्राई कर रहे हैं, तो ये भी खराब है, इससे क्रिएटिविटी कभी नहीं आएगी निकल के। अगर आप एक ही तरीके से ट्राई करेंगे तो कुछ नया सोच ही नहीं पाएँगे। तो C option is the right answer over here. Divergent thinking से जुड़ी हुई है क्रिएटिविटी किसके अनुसार? जेपी गिलफर्ड के अनुसार। Question नंबर 17 देखिएगा एक बार, inclusion of students, inclusion, inclusive education पांच नंबर का टॉपिक है आपका सीटेट में, समावेशी शिक्षा, और ये हर जगह आता है, ऐसा कोई पेपर नहीं है टीचिंग का जहाँ इंक्लूजन ना पूछा जाए। इंक्लूसिव एजुकेशन यानी सभी बच्चों को एक छत के नीचे रेगुलर स्कूल में पढ़ने का अधिकार है। ऐसा नहीं किसी बच्चे को देखने में समस्या है तो हम उसको ब्लाइंड स्कूल भेज दें, है ना। अलग थलग नहीं करना, सेक्लूड नहीं करना। सेक्लूजन या सेग्रीगेशन, अलग अलगाव जो है वो प्रकृति के नियमों के खिलाफ है। जैसे प्रकृति हम सभी को धूप सबको बराबर मिलती है, हवा सबको बराबर मिलती है, ऐसा तो नहीं होता कि भाई किसी को दिखाई नहीं दे रहा, कोई चल नहीं सकता तो इसको धूप कम लगेगी और आपको ज्यादा लग जाएगी, है ना, ऐसा कुछ नहीं है, इंक्लूजन है। तो जैसे नेचर, मदर नेचर जिसको हम कहते हैं, वो हमें भेदभाव नहीं करती, वैसे ही आपको भी बच्चों को, सारे बच्चों को एक साथ सिखाना है, सेग्रीगेट नहीं करना बच्चों को, स्टैंडर्डाइज्ड करिकुलम नहीं, डिफरेंशिएटेड, फ्लेक्सिबिलिटी, इंफ्रास्ट्रक्चरल एक्सेसिबिलिटी की जरूरत होगी। बात तो सही, आधारभूत अभिगम्यता, यानी आपको अपने स्ट्रक्चर में चेंज करने की जरूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज करने की जरूरत है, स्कूल के सिस्टम में चेंज करने की जरूरत है कि आप स्कूल में क्या करें, सीढ़ियां हैं तो हर बच्चा तो सीढ़ी से चढ़ के नहीं जा पाएगा, जो व्हील चेयर का इस्तेमाल करता है, जो बैसाखी का इस्तेमाल करता है, वो कैसे चढ़ के जाएगा। तो आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज करके क्या बनवाया, रैंप बनवा दिया स्कूल में। रैंप याद है ना, वैष्णो देवी गए होंगे, वहां पे रैंप्स हैं, सीढ़ियां नहीं है वो, तो एक नॉर्मल बच्चा भी चढ़ के जा पाएगा और एक व्हील चेयर भी जा पाएगी वहां पे, या बैसाखी वाला बच्चा भी जा पाएगा। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज होगा तब जाके इंक्लूजन पॉसिबल है। ऑर्थोपेडिक बच्चों की बात की है, ऑर्थोपेडिक वो होते हैं जिनको हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज करेंगे, रिजिड एटीट्यूड से चलेगा नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी, रिजिड वर्ड जहां दिख जाए समझ जाना नेगेटिव है। Placement in special schools, special school की बात इंक्लूसिव एजुकेशन नहीं करती, ये कह रही है एक ही स्कूल में पढ़ाओ सबको, स्पेशल बच्चा हो चाहे नॉर्मल बच्चा हो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे Question नंबर 18 पर। Question नंबर 18 क्या कहता है, dyslexia is generally categorised as, यानी डिसलेक्सिया जो है पठन वैफल्य, ठीक, ये पठन वैकल्य या वैफल्य जो है यानी पढ़ने में विफलता है, सिंपल सा मतलब है। पठन विफलता का, पठन वैकल्य का मतलब क्या है, भाई पढ़ने में दिक्कत है, तो ये डिसलेक्सिया किसके अंडर आएगा ये पूछा है। Spectrum of learning disorders, mild mental retardation, देखिए याद रखिएगा डिसलेक्सिया वाला बच्चा मेंटली रिटार्डेड नहीं होता, बस आपको उसको सिखाना है डिफरेंट तरीके से, उसके आईक्यू में कमी नहीं है। Spectrum of psycho social disorders, ये साइको सोशल नहीं है कि सामाजिक समस्या है कोई या साइकोलॉजिकली कोई प्रॉब्लम है। Common motor disability, motor disability होती ही नहीं है डिसलेक्सिया वाले बच्चे को, पता ही नहीं लगेगा आपको, उसको ना कोई हाथों में दिक्कत है ना उसको कहीं आपको देख के पता लगेगा। याद कीजिए वो मूवी तारे जमीन पर, उस बच्चे की जान खा के रखी हुई थी घर वालों ने, स्कूल वालों ने, दोस्तों ने, क्योंकि पता ही नहीं लग रहा था, सबको लग रहा था कि ये तो ध्यान ही नहीं देता पढ़ाई पे, कि ये तो लापरवाह है, जबकि उसको पढ़ना समझ में नहीं आ रहा, वो पढ़ ही नहीं पा रहा, वो लिख ही नहीं पा रहा, उसको दिक्कत हो रही है। क्यों? क्योंकि आप ए बनाते हैं ऐसे, उसको ए तो ऐसे दिख रहा है, अब जो पढ़ेगा गलत वो लिखेगा गलत, तो इनकी वायरिंग में ब्रेन की कुछ दिक्कत होती है, बाकी ऐसा नहीं होता कि इनकी बुद्धि के स्तर में कमी है या कुछ और बाहर कोई प्रॉब्लम है। तो ये लर्निंग डिसेबिलिटी, एलडीज बोलते हैं इनको, अधिगम विकारों का बहुक्रम, यानी ये लर्निंग डिसेबिलिटी के अंदर आता है। लर्निंग डिसेबिलिटी कई सारी होती है, जैसे डिसलेक्सिया पढ़ने से रिलेटेड, डिसग्राफिया लिखने से रिलेटेड, डिसलेक्सिया तो हमने पढ़ ही लिया है अभी, डिस्प्रैक्सिया होता है चलने फिरने से रिलेटेड। तो ऐसी कई सारी लर्निंग डिसेबिलिटीज हैं, यानी जो अधिगम में विकार डालती हैं, अधिगम विकार कहते हैं इनको। और ये जो वर्ड है वो नाइनटीन सिक्सटीज में किसने दिया था, याद करो फटाफट से, जल्दी बताओ, मेरे दिमाग से निकल गया लो।
लर्निंग डिसेबिलिटी आपका दिया था, <clears throat> बहुत सारी जगह अपने दिमाग में, बताओ जल्दी फटाफट कमेंट करके खुद ही बता दो, इससे पहले कि मुझे याद है आप ही बताओ। लर्निंग डिसेबिलिटी पता नहीं कितनी जगह दिमाग डिवाइडेड रहता है, बताओ। सैमुअल किर्क ने, याद आ गया, सैमुअल किर्क, <clears throat> सैमुअल किर्क 1960s में इन्होंने दिया था। देखियो किसी ने लिखा है कि नहीं अभी तक, यहाँ पे तो लेट आ रहा है ना कमेंट, लिखा है किसी ने? यस, सैमुअल किर्क, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया लिख रहे हैं लोग, बहुत बढ़िया, तादीब, साक्षी, बहुत बढ़िया, ग्रेट। सैमुअल किर्क, ठीक, तो सैमुअल किर्क ने दिया था लर्निंग डिसेबिलिटीज को। इसमें कई सारी समस्याएं आपकी आ सकती हैं, जैसे लिखने से रिलेटेड, पढ़ने से रिलेटेड, बटन लगाने से रिलेटेड, मोटर स्किल्स वगैरह भी। Dash is not a principle of inclusive teaching, यानी निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी अध्यापन का सिद्धांत नहीं है। नॉट समावेशी मतलब एजुकेशन फॉर ऑल, सभी के लिए शिक्षा, चाहे बच्चे को कोई समस्या हो नहीं हो, सभी के लिए। गिफ्टेड बच्चा भी एक ही सिस्टम में पढ़े और नॉर्मल या स्पेशल बच्चा भी जिसको कोई समस्या है, यानी हर किसी के लिए शिक्षा के सिद्धांत के खिलाफ है। जब नॉट लिखा होगा, थ्री इडियट वाले कान खड़े करेंगे, सीरियसली ध्यान से Question को पढ़ेंगे, Question इजी होगा बट आपको घुमा देगा, एक नंबर आपका चला जाएगा। देखो प्रिंसिपल पे आधारित होती है इक्विटी के, समता के, है ना। अभी जैसे हम कल देख रहे थे, सीटेट ने कहा भैया पचास मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे उन बच्चों को जो जिनको कोई भी दिक्कत है, जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज, डिसेबिलिटी है। आप कोई कहे जो हमें तो नहीं मिल रहे पचास मिनट, इनको पचास मिनट एक्स्ट्रा दे दिए, तो किस इक्वालिटी के माध्यम से? नहीं, इक्वालिटी तो ये हो गई सबको बराबर टाइम दे दो। अब किसी को समस्या है उसको भी बराबर दोगे तो उसके साथ तो आपने जागती कर दी, मतलब खराब किया। तो ये इक्विटी का प्रिंसिपल है कि हम रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं या फिर हम एक्स्ट्रा टाइम देने की बात कर रहे हैं, क्योंकि उनकी नीड को समझ रहे हैं हम बच्चे की, ठीक। तो इक्विटी का प्रिंसिपल तो सही है, यहाँ पे नॉट पूछा गलत क्या है। सेग्रीगेशन एंड लेबलिंग, ये बात आप बिल्कुल सही कह सकते हैं। नॉट जब भी लिखा है और नेगेटिव बात पूछ रहा है, यानी सेग्रीगेशन पृथकीकरण और लेबल लगा दो, अरे ये तो फलाना है, आप किसी बच्चे को अंधा कह रहे हैं, किसी बच्चे को कुछ और कह रहे हैं, मतलब ऐसे लेबल करके आप शब्दों को यूज कर रहे हैं तो वो खराब है। सेग्रीगेशन क्या है? अलग अलगाव, इनको अलग स्कूल में पढ़ाओ, है ना, जो बोल नहीं सकते, मूक बधिर हैं, उनको कहीं और ले जाओ, नॉर्मल स्कूल में नहीं पढ़ाएंगे, ये सेग्रीगेशन है। और segregation is against the law of nature, प्रकृति के नियम के खिलाफ है। इंक्लूसिविटी का जस्ट ऑपोजिट है सेग्रीगेशन। ये याद रखिएगा, जब भी इंक्लूसिव की बात हो और नॉट लिखा है तो सेग्रीगेशन सही है, और नॉर्मल केस में सेग्रीगेशन बिल्कुल दूर भाग जाएगा जहां सेग्रीगेशन दिखे और इंक्लूसिव एजुकेशन लिखा हो, ठीक। सिस्टमैटिक अडेप्टेशन टू डाइवर्सिटी, यानी हम विभिन्नता में एकता की बात कर पाए। एक्सेप्टेंस ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस, यानी बच्चे अलग-अलग होते हैं भाई, ठीक है, क्या बात है, सभी अलग है, वैसे भी कौन से सब सेम है, किसी को देखने में समस्या है, किसी को किसी और चीज में समस्या होगी, नॉर्मल बातें हैं। तो B option is the right answer, क्योंकि वही गलत है और जो गलत है वही सही है, क्योंकि पूछा ही गलत था। वाह वाह, आगे बढ़ते हैं Question नंबर ट्वेंटी पर। Question नंबर ट्वेंटी क्या कहता है देखते हैं। असर्शन, यानी ये कथन, एक कथन दिया, एक स्टेटमेंट दे दिया और उसका तर्क और कारण दिया है। अब आपको ये देखना है ये कथन सही है, अगर ये कथन सही है तो क्या इसका कारण सही है, ये रीजन सही है, क्या दोनों सही है या दोनों में से कोई एक सही है। तो ये चार ही प्रोबेबिलिटी इसमें बनती हैं जो चारों आपके सामने लिखी होती हैं। तो पहले तो हमें कथन पढ़ना है कि क्या ये सही है। Children belonging to the potter community learn conservation of mass earlier than conservation of number, यानी वो बच्चे जो कुम्हार समुदाय से संबंधित हैं, जिन्होंने वो बर्तन के आकार को बचपन से बनते हुए देखा है, तो उनको जो क्वांटिटी ऑफ, सॉरी मास होगा, कंजर्वेशन ऑफ मास होगा, वो जल्दी समझ में आ जाएगा नंबर से। उनको शेप और साइज जल्दी समझ में आ रहा है तो मास का कंजर्वेशन आसानी से समझ में आ जाएगा, क्योंकि उन्होंने वो घर में होते हुए देखिए एनवायरमेंट में चीज है बच्चे के। बिल्कुल सही बात है, इसमें क्या दिक्कत है। ये तो बच्चे का जो एनवायरमेंट है वो रिसोर्स का काम कर रहा है संसाधन के रूप में, ये ट्रू है। ठीक, रीजन क्या है? Learning and development takes place in a socio cultural context, यानी जो अधिगम और विकास हैं वो सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ में पनपते हैं या बेहतर होते हैं, विकसित होते हैं। भाई जिस समाज और संस्कृति से आप आ रहे हैं उसका प्रभाव आपकी लर्निंग पे, आपके डेवलपमेंट पे पड़ता है। अगर आप मान लीजिए कारपेंटर जहां पे है, किसी की फैमिली में कोई कारपेंटर है, तो उसको वो शेप साइज देना लकड़ी को, या वो डिफरेंट तरीके से देखेगा चीजों को। किसी के घर में मान लीजिए दुकान है तो उसकी कैलकुलेशन अपने आप अच्छी हो जाएगी। तो ये हमारा जो सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य है, जिस परिप्रेक्ष्य से हम आ रहे हैं, वो हमारी लर्निंग को और डेवलपमेंट को प्रभावित करता है। बिल्कुल सही बात है। तो दोनों ही बातें सही हैं, ट्रू है, यानी जो both A and R are true and R यानी जो रीजन है, तर्क है, वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए की, जो कि अपने आप में स्टेटमेंट है, व्याख्या सही करता है, दोनों सही हैं। तो A option is the right answer.